हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक बार नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर हम हमारा मोबाइल पूरी रात भर चार्ज को रखें तो क्या हमारे मोबाइल की बैटरी ब्लास्ट हो सकती है, क्या हमारे मोबाइल की बैटरी लाइफ ख़राब हो सकती है, या तो फिर क्या हमारा मोबाइल ख़राब हो सकता है। कई बार ऐसा होता है कि हम फ़ोन को रात में चार्जिंग पर लगा देते हैं और सो जाते हैं, जिसकी वजह से मोबाइल की जो बैटरी है पूरी रात चार्जिंग पर रहती है, मोबाइल बैटरी 100% फुल हो जाती है, फिर भी चार्जर हम स्टॉप नहीं करते यानी डिस्कनेक्ट नहीं करते और मोबाइल की बैटरी जो है चार्ज होते रहती है। तो क्या ऐसा करने से बैटरी ख़राब हो सकती है या नहीं? तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं। अगर आप पूरी रात भी मोबाइल की बैटरी जो है चार्ज करते हो तो आजकल की जो एडवांस टेक्नोलॉजी है वो इतनी एडवांस हो चुकी है मोबाइल के बारे में, अगर आप फुल रात भर मोबाइल की बैटरी चार्जिंग पे रखते हो तो जब बैटरी 100% हो जाती है उसके बाद आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो ऑटोमेटिकली चार्जर को डिस्कनेक्ट कर देगी। यानी चार्जर तो कनेक्ट रहेगा मोबाइल के साथ, लेकिन वो जो सप्लाई आता है चार्जर से वो डिस्कनेक्ट हो जाता है और आपकी जो बैटरी है वो ख़राब होने से बचती है, ना ही ब्लास्ट होती है और ना ही बैटरी फूलती है। लेकिन पहले के जो मोबाइल्स थे काफ़ी साल पहले की, उनमें ये टेक्नोलॉजी नहीं थी। जब भी मोबाइल की बैटरी 100% हो जाती थी हमें इस चार्जर को जो है डिस्कनेक्ट करना पड़ता था। अगर नहीं करते डिस्कनेक्ट तो आपने देखा होगा कि कई सारे मोबाइल्स में बैटरी फूलने की जो प्रॉब्लम थी वो आती थी, क्योंकि बैटरी ओवर चार्ज होते रहती थी, जिसकी वजह से बैटरी ख़राब हो जाती थी, कभी-कभी ब्लास्ट भी हो जाती थी और बैटरी फूलना तो एक आम बात हो चुकी थी। लेकिन मोबाइल के आज की जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उसमें ऐसा नहीं है। आप बैटरी को फुल चार्ज कर सकते हो, पूरी रात चार्ज कर सकते हो, चौबीसों घंटे चार्ज कर सकते हो। आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो ख़राब नहीं होगी और ना ही ब्लास्ट होगी और ना ही आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि एडवांस टेक्नोलॉजी में ये जो है जितना बैटरी को करंट चाहिए उतना ही लेगी और उसके बाद ऑटोमेटिकली जो डिस्चार्ज जो चार्जर है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। चार्जर भले आपका मोबाइल के साथ कनेक्ट हो, लेकिन उसकी जो सप्लाई है वो ऑटोमेटिकली इंटरनली डिस्कनेक्ट कर दी जाती है। तो इसकी वजह से आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ऐसा करना भी ज़्यादातर सही नहीं होता है, क्योंकि अगर आप बैटरी को बार-बार 100% चार्ज करेंगे तो उसकी जो बैटरी लाइफ साइकिल है वो थोड़ी कम होने लगती है। तो इस बात का आप ख्याल रखें कि बैटरी को बार-बार 100% चार्ज ना करें। कभी-कभार हो गई तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन daily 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 100% charge battery को कभी भी नहीं करना चाहिए। 90% तक ही चार्ज करना चाहिए और 0% तक भी डिस्चार्ज कभी भी नहीं करना चाहिए। बैटरी जब 10% या 15% तक आए तो उसे चार्ज पर लगा देना चाहिए। तो दोस्तों ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, उम्मीद है आपको ये जो वीडियो है पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगली बार नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।